आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इला अंटी की स्पेशल रिक्वेस्ट पर शिम्ला मिर्च आलू की रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और जल्दी से बनकर तयार हो जाती है तो चलिए शुरू करते हैं आलू शिम्ला मिर्च बनाना आलू शिम्ला मिर्च बनानी के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम शिम्ला मिर्च लिए है उसी हिसाब से आलू लिये हैं जिने काट लिया है आप किसी भी शेप में काट सकते हैं एक बड़ा प्याच एक बड़ा टमाटर दो तीन हरी मिर्चे और तीन पीस लस्षन और थोड़ा पाउडर गरम मसाला तो चलिए शुरू करते हैं शिम्ला मिर्च बनाना गैस ओन कर ली है और अब हम बरतन में तेल डालेंगे तेल आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं तेल गरम होने के बाद हम इसमें जीरा डाल देंगे तेल गरम हो गया है अब मैं इसमें एक छोटा पाल दे जीरा लालो गया है इस टांग में इसमें शिम्ला मेर चालू आज कर दो हमें इसे 5-10 इनट होने बस्तम लाओकर प्राई करना है और बीच बीच में खिलाते रहना है इसे फ़र्म निक्स कर लेंगे और इसे बिल्फुल लो प्रेंट कर पताएंगे हैं डिट्व प्रेंगे बीच बीच में इसे अलट पलट करते रहेंगे और 10 मिनट के बाद हम इसमें सारे मताले आड़ करेंगे दस मिनट हो गए है, तो सब्जी थोड़ी थोड़ी प्राई हो गए है, अब हम इसमें आड़ करेंगे, तमाटा, प्याज, अजरा क्लसन जो उनने मिक्ती में पेश दना राता, वो आड़ देंगे, साथी में डालेंगे स्वाद अनिकार जमक, पस्दी, डाल मेच, धनिया पाउडर, धनिया पाउडर मैंने यहाँ पर एक बड़ा चमर डाला है, और इसको हम ढग देंगे, एक मिनिट के बाद हम इसे दुबारा पलट पलट करेंगे, और बीच बीच में चेक करते हुए इसे पका लेंगे, 15-20 मिनिट हो गए है इसको पकाते पकाते, चेक कर लेते हैं, सबजी का कलर तो बहुत ही अच्छा आया है, और यह आलू ही गल रहे हैं, अब लास्ट में इसमें अड़ करेंगे, गरम मसाला, और इसे मिक्स कर लेंगे हम, और सबजी में जो यह कलर आ रहा है, अगर ऐसा ही कलर आपको भी चाहिए, तो जैसे मैंने आपको बताया, कि एवरेस का तीखा लाल, बर्ष में यूज़ करती हूँ, तो आप भी वही यूज़ करें, तो हमारी सबजी बनकर तयार है, इसे सर् जी का वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें, मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए थाइंक्यू